नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है PIYUSH RAI, आप देखते हैं THE QUESTIONHOUR Bharat। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो बंगाल के बीरभूम में घटना हुई, दुखद घटना हुई। कहा जा रहा है कि ये सिर्फ एक राइवलरी है और कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी का तो ये तक कहना है कि एक पॉलिटिकल मर्डर है और 26 लोगों का पॉलिटिकल मर्डर हुआ है। इस वीडियो में आगे हम लोग बात करेंगे इस मुद्दे पे भाजपा और कांग्रेस टीएमसी के खिलाफ है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इसको शेयर करिएगा और मांग करिए कि बंगाल में president rule लागू हो, सीबीआई की जांच हो, लोगों को न्याय मिले और ये घटनाएं रिपीट ना हो।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
बंगाल की जनता ने mamata banerjee को कई बार मौका दिया है, बहुत पावर के साथ अपने वोट की पावर का इस्तेमाल किया है, सत्ता में बिठाया है, मेजॉरिटी में बिठाया है। अब बंगाल की जनता से मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या ये जो बीरभूम की घटना हुई है, जो 7-8 लोगों की मृत्यु हुई है, क्या ये बात वो लोग सह सकते हैं, पचा सकते हैं कि ये तो नॉर्मल बात है, ये एक बार हो गया, बार बार नहीं होगा, ये तो पहली घटना है, सरकार है, होता रहता है। या क्या वो लोग ये आश्वासन दे सकते हैं कि mamata banerjee पे इतना कॉन्फिडेंस है कि वो निष्पक्ष जांच करवाएंगी, वोट बैंक की politics नहीं करेंगी, सरकार का, सेंटर गवर्नमेंट का, जैसा मोदी जी ने वादा किया है दुख व्यक्त करते हुए कि उन्होंने एक तो एक एक्सपेक्टेशन जाहिर किया, राज्य से कहा है कि इसकी जांच ठीक से होनी चाहिए और सेंटर से कोई मदद चाहिए तो मैं करने को तैयार हूँ, ट्वीट करके बाकायदा किया, तीन-तीन ट्वीट किए। तो क्या आप लोगों को लगता है कि mamata banerjee ऐसा कर पाएंगी? क्योंकि ऐसा पहले देखा गया है, अमित शाह का हेलीकॉप्टर उतरने नहीं देती थी, मोदी के आने में रुकावटें पैदा करती थी, भाजपा की रैलियों में रुकावटें पैदा हुई, सीबीआई के आने पे वहाँ की स्टेट पुलिस सीबीआई को रोक दिया करती थी, सेंटर की जांच एजेंसी को रोक दिया करती थी। तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पे निष्पक्ष जांच हो पाएगी? अगर नहीं हो पाएगी तभी मांगे उठ रही हैं कि जांच सीबीआई को दी जाए, नहीं हो पाएंगी तभी मांग किया जा रहा है कि president rule लागू हो। और ऐसा मांग करने वाली सिर्फ भाजपा नहीं है, कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी ने साफ-साफ बयान दिया है, आप ये आर्टिकल देख सकते हैं। उन्होंने साफ-साफ ये कहा है कि पॉलिटिकल मर्डर हुआ है, वहाँ पे president rule इन्वोक किया जाए Article 355, जिसमें ये होता है कि अगर राज्य अपने यहाँ जो माहौल है उसको संभाल नहीं पा रहा है, एक्टिविटीज़ को, घटनाओं को, कुछ किसी तरीके का आक्रमण है, टेरर है, आउटसाइड थ्रेट है, इनसाइड कुछ भी है, उसके लिए पावर दी जाती है कि सेंटर संभाल लेगा, सेंटर कंट्रोल करेगा, मदद भेजेगा। लेकिन फिर वही mamata banerjee ने कहा कि यहाँ क्या यूपी, बिहार, गुजरात में सब घटनाएं नहीं होती क्या? मैं भले जस्टिफाई नहीं कर रही हूँ, स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट सजा दी जाएगी, सब सारी जांचें होंगी, सब कुछ होंगी, लेकिन क्या यहाँ नहीं होता? अब मैं कह रहा हूँ उन्होंने चाहे यहाँ से कान पकड़ो चाहे हम वहाँ से कान पकड़ो वाली बात कह दी, उन्होंने जस्टिफाई कर भी दिया और नहीं भी किया है। इस पूरे मुद्दे को पॉलिटिकल बना दिया, ना कि इसको जाँच का विषय बनाती। खुद स्टेप लेके, इनिशिएटिव लेके कहती कि सेंटर जांच करे, सीबीआई जांच करे। वो लोग भागते और बचते क्यों, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। mamata banerjee की ये हरकतें दिखाती हैं कि उनको कितना डर है अपनी कुर्सी के खो जाने का, कितना डर है अपनी पॉलिटिकल पावर के खो जाने का, कितना डर है कि अगर इसके पीछे का सच साबित हो गया, सच में कोई पॉलिटिकल मर्डर निकल के आ गया और इसमें टीएमसी का हाथ रहा, बजाय इसके कि mamata banerjee ने कहा कि किसी भी पॉलिटिकल कलर का हम बिना भेदभाव की जांच करेंगे और सज़ा देंगे, लेकिन अगर उनको लगता है कि अगर ऐसा कुछ है और इसीलिए वो नहीं दे रही और अगर ये सामने आ गया तो हो सकता है कि उनकी पावर और लूज़ कर जाएं और कुछ भी हो सकता है और भविष्य में उनकी सरकार ना बने, जनता को सच पता चल जाए। मैं जनता से ये अपील करना चाहता हूँ, इस मुद्दे को नेशनल बनाइए। लोगों की जान जाना कोई आम बात नहीं है। कांग्रेस और भाजपा एक होकर president rule मांग रही हैं, ये कोई एक बात नहीं है। कांग्रेस जल्दी इन सब स्टैंड्स पे नहीं आती है। भले हो सकता है बिहाइंड द सीन कोई ना कोई पॉलिटिकल एजेंडा कोई ना कोई साध रहा होगा, मुझे उससे मतलब नहीं है, जनता को भी उससे मतलब नहीं होना चाहिए। जनता को मतलब होना चाहिए न्याय मिलने से। जो लोग बचे हैं, उनके जो परिवार बचे हैं, उनको मुआवजा मिलना चाहिए, उनको सेफ्टी सिक्योरिटी मिलना चाहिए। भविष्य में ये सब चीज़ें ना हो उसको इंश्योर करने के लिए पॉलिसी बनाइए, स्ट्रिक्ट रूल्स रेगुलेशन बनाइए, पुलिस को तैनात करिए। कहा ये तक भी जा रहा है कि पुलिस की निगरानी में ये घर चलाएगा और ये किलिंग्स हुई। आप किस हद तक स्टेट गवर्नमेंट पे और स्टेट की व्यवस्था पे भरोसा कर सकते हैं? अगर आप बंगाल से हैं, मेरी भाषा समझ सकते हैं, इस वीडियो को शेयर करिए, मांग करिए, यूनिटी दिखाइए अपने राज्य के लिए, अपने राज्य के लोगों के लिए, राज्य के डेवलपमेंट के लिए। और हो गया, बहुत हो गया mamata banerjee की बातों में बार बार आना, बार बार आना और बंगाल को जलते हुए देखना। थोड़ा बुद्धि खोलिए। मैं ये नहीं कह रहा कि बंगाल में ममता को हटा के BJP को लाइए, मैं ये कुछ नहीं कह रहा कि सरकार को बदलिए, बस मैं कह रहा हूँ एक ऐसा स्टैंड खड़ा करिए कि कोई भी लीडरशिप आ जाए बंगाल में, बंगाल को आप लोग जलने नहीं देंगे, चाहे कैसी भी वो politics करे। जब बात आएगी बंगाल के डेवलपमेंट की, बंगाल में पीस की, हारमोनी की, तो ये जनता ही होने नहीं देगी, चाहे कोई कितना भी पॉलिटिकल नैरेटिव चला ले अपना। खैर, मामला हाई कोर्ट में जा चुका है। हाई कोर्ट ने कहा है कि वहाँ पे सीन पे, क्राइम सीन पे सीसीटीवी कैमरे लगवाए जाएं, निगरानी रखी जाए, जो भी गवाह बचे हुए हैं, कोई विक्टिम है, कोई कुछ है, तो उसको सिक्योरिटी दी जाए और इस मुद्दे की फॉरेंसिक जांच हो, तुरंत इमीडिएट क्राइम सीन से जो भी चीज़ें उठाई जा सकती हैं उठाई जाए। कोर्ट ने आदेश दिए हैं और कोर्ट ने कहा जल्दी जल्दी जांच करके आप रिपोर्ट सबमिट करिए। वो भी एक बॉडी है, अपनी तरफ से अपना काम कर रही है। जनता भी एक बॉडी है। राज्य में अगर कुछ घटनाएं घटित हो रही हैं, अगर आप लोगों की नज़रों के सामने कुछ सरकारें मनमानी कर रही हैं, और मैं ये नहीं कह रहा कि एक इंसिडेंट ऐसा हो गया और आप एक्शन ले लो ना, आप बस ट्रैक रिकॉर्ड देखो और जिस हिसाब से एक्टिविटी हो रही है, क्या आपको लग रहा है कि लास्ट एक्टिविटी है, उसके हिसाब से डिसीजन लो। फिर मिलते हैं अगले। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।